अध्यक्ष जी, मैं आपका बहुत आभारी हूँ कि जैसा आपने उल्लेख किया कि असाधारण परिस्थितियों में ये सदन का सत्र हो रहा है, लेकिन जो अभूतपूर्व इन माननीय सदस्यों की सुरक्षा के लिए और व्यवस्था के लिए आपने किया है, मैं पूरे सदन की तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ। और निश्चित तौर से जब इस कोविड 19 की भविष्य में चुनौतियों की चर्चा होगी तो यकीनन चर्चा पूरे विश्व में होगी। उस समय कोई संवैधानिक बाध्यता के लिए अगर ये सदन का सत्र होता तो शायद जैसे विधानसभाएं एक दिन के लिए बुलाई जा रही, दो दिन के लिए, लेकिन हमारी सरकार ने 18 कार्य दिवस के लिए 25 विधेयक देश की जनता से जुड़े हुए लोगों को पारित कराने का काम करेगी। ज्वलंत समस्याओं पे आप सत्ता पक्ष प्रतिपक्ष को सबको बोलने का अवसर दे रहे हैं, इसके लिए भी इस सदन को याद किया जाएगा जब भी भविष्य में कभी इसकी चर्चा होगी कोविड 19 की। इसलिए तो ऐसे दिन आज आपने सत्र पहले दिन शुरू किया है जब पूरे देश में हिंदी दिवस मनाया जाता है, 14 सितंबर। ये अपने आप में भी एक संयोग है कि आपने इस सदन को आज हिंदी दिवस के रूप में शुरू किया है। और आज आपने एक बड़ी बात कही कि भारत की जो अन्य भाषाएं हैं उसको भी समृद्ध किया जाए, उसकी उन्नति के लिए काम किया जाए। तो इससे बेहतर अवसर नहीं हो सकता अध्यक्ष जी कि मैं भारत की ऐसी तीन भाषाओं को जो केवल भारत में नहीं पूरी दुनिया में बोली जाती है, आज 16 देशों में लगभग 20 करोड़ लोग जब भोजपुरी को बोलते हैं, चाहे मॉरिशस हो, ट्रिनिडाड हो, गुयाना हो या टोबैगो हो, आज जब राजस्थानी आपकी भाषा को नेपाल की संविधान सभा मान्यता देती हो, जब भूटान भौटी को मान्यता देती हो, तो यकीनन देश के 130 करोड़ लोगों के लिए ये गौरव की बात है कि भारत की तीन भाषाओं को आज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे मान्यता मिली। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि ये सबसे उचित अवसर होगा, शिक्षा मंत्री जी मौजूद हमारे संसदीय मंत्री, कि ये भोजपुरी, राजस्थानी और भौटी को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किया जाए, तो शायद वो यूनेस्को का वो जो मॉरिशस की पहल पे गीत गौनई को विश्व सांस्कृतिक दर्जा मिला है यूनेस्को से, वो भारत का सदन भी उसको सम्मानित करेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।